हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन Cutisoft Lotion के बारे में। जी हाँ, Cutisoft Lotion खासकर स्किन पे जो अलग-अलग समस्याएं होती हैं उसको दूर करने के लिए दिया जाता है। जैसे वो समस्या आपका Eczema हो गया, डर्मेटाइटिस हो गया, साथ ही साथ जो सोरोसिस होता है, जो rashes होता है, इचिंग होता है, इन सारी जो स्किन की समस्या है, इन स्किन की condition है, उसको दूर करने के लिए ये लोशन लगाया जाता है और इसका तुरंत असर भी देखने को मिलता है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे Cutisoft Lotion के अंदर मेन एपीआई, मेन कंटेंट क्या मिला होगा, इसका उपयोग कहां-कहां होता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, इसका प्रिकॉशन, इसका साइड इफेक्ट, मतलब इस लोशन की हम संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, जो Cutisoft Lotion होगा जो कि अलग-अलग स्किन condition को ट्रीट करने के लिए यूज किया जाता है, उसमें जो मेन एपीआई, मेन कंटेंट होगा हाइड्रोकार्टिसोन एसीटेट मिला होता है। इस लोशन के अंदर वन परसेंट के अमाउंट में मिला होगा। बात करेंगे मैन्युफैक्चरर की तो इप्का लैबोरेटरीज बहुत ही अच्छी कंपनी है, उसके द्वारा बनाई जाती है। तीस डिग्री के बिलो स्टोर करते हैं और पचास एम एल के लोशन के बॉटल की कीमत लगभग दो सौ ढाई सौ के आसपास इसकी एमआरपी आती है डियर। बात करेंगे कहां कहां दिया जाता है ये लोशन। मेनली जब आपके स्किन पे जो अलग-अलग condition, जैसे आपका किसके ट्रीटमेंट में जो इंफ्लेमेटरी condition, जैसे आपका Eczema की condition हो गई, स्किन खराब हो गई, डर्मेटाइटिस की condition में, एलर्जी, स्किन पे एलर्जी वगैरह होती है तो उसको दूर करने के लिए दी जाती है। साथ ही साथ स्किन पे rashes वगैरह आ जाते हैं, इचिंग होती है, रेडनेस होता है, स्वॉलो हो जाता है, उस सारी समस्याओं को दूर करने के लिए ये लोशन वहां पे अप्लाई किया जाता है और इसका असर देखने को मिलता है और सारी condition आपकी ठीक हो जाती है। बात करेंगे काम कैसे करता है। देखिए, जो हाइड्रोकॉर्टिसोन एसीटेट है, स्किन पे जो ऐसे केमिकल मैसेंजर जो कि स्किन को रेड बनाते हैं, इची बनाते हैं, स्वॉलो बनाते हैं, rashes लाते हैं, उन्हीं केमिकल मैसेंजर को क्या करता है, उसके एक्शन को रिड्यूस कर देता है, प्रोडक्शन को ब्लॉक कर देता है, जिससे आपका जो इचिंग हो रही है, रेडनेस हो रहा है, स्वॉलो हो रहा है, Eczema डर्मेटाइटिस समस्या है, वो हमारी दूर हो जाती है। अब हम देखेंगे इसके डोज की, तो इसका डोज आपके डॉक्टर के हिसाब से, डॉक्टर आपकी स्किन का condition देखेगा, उसके हिसाब से जितना डोज बताएगा उसी डोज में आप लगा सकते हो। मेनली तीन से चार बार दिन में आप लगा सकते हो। साथ ही साथ इसे लगाने के बाद लोशन का बॉटल अच्छे से सेक करके ही लगाएं। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ प्रिकॉशन की, तो जितना भी डोज बताया जाए उससे ज्यादा, उससे अधिक कभी भी अप्लाई ना करें, खासकर बच्चों की पहुंच से दूर रखें। इसको इस्तेमाल करने से पहले इसके लेबल का डायरेक्शन जरूर पढ़ें। साथ ही साथ इसे कूल प्लेस में ड्राई प्लेस में सनलाइट से दूर रखें और इसे अप्लाई करने के बाद अपने हाथों को अच्छी तरह से जरूर धुलें। बात करेंगे इससे जुड़े कुछ साइड इफेक्ट की, तो इसे लगाने के बाद थोड़ा सा कभी-कभी रेडनेस हो सकता है, इचिंग वगैरह थोड़ा सा हो सकता है, साथ ही साथ थोड़ा सा जलन, बर्निंग सेंसेशन देखने को कुछ कंडीशन में मिल सकता है। सो डियर स्टूडेंट, ये था आपका क्यूटी सॉफ्ट लोशन। जी हाँ, एक ऐसा लोशन जो कि स्किन पे जो अलग-अलग कंडीशन जैसे इचिंग हो गया, Eczema हो गया, डर्मेटाइटिस हो गया, एलर्जी हो गया, rashes हो गया, रेड हो गया, सोलो हो गया, ये सारी समस्याओं को दूर करने के लिए ये लोशन बहुत ही अच्छा विकल्प माना जाता है। इस लोशन की जानकारी कैसी लगी, अगली मेडिसिन, अगली दवाई, अगला टैबलेट, अगला लोशन किसके बारे में बताएं, उसे भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। इसी तरीके से आपको स्किन से संबंधित जो भी मेडिसिन, जो भी क्रीम, जो भी लोशन की जानकारी चाहिए, एक बार इस प्लेलिस्ट को विजिट जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much dear, all the very best.